Hello friends, मैं हूं Jyoti Singh और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को Reasoning से रिलेटेड। यदि आप Reasoning पढ़ते हैं तो Reasoning में ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि A to Z जो आपका लेटर होता है English alphabet का, उसका सीक्वेंस नंबर हम कैसे याद रखें, उसका जो serial number होता है वो हम कैसे याद रख सकते हैं। ऐसे वाले ए से जेड तक जो आपके ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं तो सबका अपना अपना serial number होता है। जैसे ए का वन हो गया, बी का टू हो गया, जो जिस नंबर पे आता है वही उसका serial number कहलाता है। सी का थ्री हो गया, डी का फोर हो गया, ई का फाइव हो गया। इसी तरीके से लास्ट हमारा जेड का ट्वेंटी सिक्स हो जाता है। तो सबका हम लिख के तो बता सकते हैं कि ए का क्या serial number है, एम का क्या है, जे का क्या है, क्यू का क्या है, लेकिन हम इसको याद कैसे रख सकते हैं। याद रखना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आपको ये याद हो जाता है तो बिना लिखे आप बता सकते हैं कि किसका serial number क्या है याद करके, तो आप एग्जाम में बहुत ही कम समय में क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम याद करेंगे आज ए से जेड तक के serial number जो आपके English alphabet के लेटर हैं उनके serial number हम याद करने के लिए सीखेंगे एक बहुत ही अच्छे ट्रिक से। इसमें आपको दो तीन तरीके से ट्रिक बताया जाएगा। यहाँ से आप एक, एक दो बार अगर प्रैक्टिस करते हैं तो आपको ये पूरा serial number ऐसे ही याद हो जाएगा, बिना लिखे आप बता सकते हैं किसका सीक्वेंस नंबर क्या है किसका। जैसे हम बता रहे हैं आई का नाइन होता है, एम का तेरह होता है, एस का उन्नीस होता है, वी का इक्कीस होता है, जी का सेवन होता है। तो इस तरीके से आप भी बता सकते हैं इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद। तो आप वीडियो बिना स्किप के एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ए से जेड तक जो आपका serial number है English alphabet का, तो हम कैसे लर्न करेंगे उनके serial number को। सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि serial number होता क्या है। जैसे ए का आपका होता है, ए का वन हो गया, बी का टू हो गया, सी का थ्री हो गया, डी का फोर हो गया, ई का फाइव। ऐसे तो लिख के तो हम बता सकते हैं, लेकिन आज हम याद करके इनको याद करने के लिए सीखेंगे ट्रिक की मदद से। जी का सेवन हो गया, एच का एट हो गया, आई का नाइन हो गया, जे का टेन हो गया, के का इलेवन आपका होता है, एल का आपका ट्वेल्व होता है, एम का थर्टीन, एन का आपका फोर्टीन, ओ का फिफ्टीन, पी का आपका सिक्सटीन होता है, क्यू का सेवनटीन, आर का एटीन, एस का नाइनटीन, टी का ट्वेंटी, यू का ट्वेंटी वन, वी का ट्वेंटी टू, डब्लू का आपका ट्वेंटी थ्री, एक्स का ट्वेंटी फोर, वाई का ट्वेंटी फाइव और जेड का आपका होता है ट्वेंटी सिक्स। तो इस तरह के अलग अलग लेटर का जो serial number है वो आप लिख के तो बता सकते हैं किसका क्या, लेकिन आज हम इसको याद करने के लिए सीखेंगे एक बहुत ही अच्छे ट्रिक से। तो चलिए हम यहाँ पर कुछ ट्रिक्स आपको बताते हैं। सबसे पहली जो ट्रिक है हमको याद रखना है क्या, एक ट्रिक है ई जे ओ टी वाई। इसको हम ई ज्योटी पढ़ते हैं, ई ज्योटी पढ़ते हैं। यहाँ से आपको पांच जो आ, यहाँ पर alphabet है इंग्लिश के, वो आपका उनका serial number आपको बहुत ही आसान तरीके से याद हो जाएगा। ये जो ई ज्योटी ट्रिक आप याद रखेंगे, यहाँ से जो आपका ई है वो पांचवें नंबर पे आता है, जे आपका दस नंबर पे आता है, यानी कि ये जो पांच लेटर इसमें दिख रहे हैं वो सारे सारे पांच के मल्टीपल हैं। पाँच दस, ओ आपका पंद्रह नंबर पे आता है, टी आपका बीस नंबर पे आता है और वाई आपका पच्चीस नंबर पे आता है। तो इस जो ये जो पहला ट्रिक आपको बताया गया, इससे आप पांच जो लेटर हैं English alphabet के वो बहुत ही आसानी से याद रख सकते हैं। अगर ये लेटर आपको कहीं मिलते हैं तो आप देख के ही बता देंगे किसका नंबर क्या होगा, यानी कि इसमें जितने भी लेटर हैं वो पाँच के मल्टीपल होते हैं। ये देखिए आपका पाँच नंबर पर होता है, तो यहाँ से पाँच हो गया। जे आपका दस होता है, जे आपका दस नंबर पे होता है, ओ आपका पंद्रह नंबर पे होता है, टी आपका बीस नंबर पे होता है और वाई आपका पच्चीस। यानी कि ये जो लाइन है ई जो टी, इसको हम याद रखेंगे ट्रिक की मदद से। यानी कि पाँच के मल्टीपल जो भी आपके serial number होंगे जिस भी लेटर के, वो आपको यहाँ से याद हो जाएगा। तो पांच लेटर तो आपको यहाँ से याद हो गए। फिर हम दूसरी ट्रिक देखते हैं। दूसरी ट्रिक हमारी क्या है, C E F I L O R U X, सेफिलोरक्स। ये ट्रिक आपकी क्या है, सेफिलोरक्स। अगर एक लाइन ये याद रख सकते हैं, यहाँ से देखिए आपको एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, नौ लेटर आपको यहाँ से याद हो जाएंगे। नौ लेटर आपके इंग्लिश के जो alphabet के लेटर होते हैं वो आपके नौ यहाँ से याद हो जाएंगे और पाँच यहाँ से याद हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको चौदह लेटर तो ऐसे ही याद हो जाएंगे इन दो ट्रिक की मदद से। इन दो ट्रिक की मदद से हम चौदह लेटर याद रख सकते हैं और जितने बच रहे हैं वो भी हम आपको बताएंगे ट्रिक की मदद से कैसे हम याद रख सकते हैं। यहाँ से आपको दो ट्रिक यहाँ से आपको ध्यान देना है। सेफिलोरक्स का क्या होता है, ये जितने भी इसमें लेटर आपको मिलेंगे वो तीन के मल्टीपल मिलेंगे। सी सी का जो serial number होता है आपका तीन होता है, सॉरी यहाँ पर ई नहीं होगा, सेफिलोरक्स C F I L O R U X, E नहीं होगा इसमें। तीन के जो भी मल्टीपल होंगे वही है यहाँ पे। सी का आपका तीन होता है, एफ का आपका छः होता है, आई का आपका नौ होता है, एल का आपका बारह होता है, ओ आपका पंद्रह होता है, आर अट्ठारह होता है, यू आपका इक्कीस होता है और एक्स आपका चौबीस होता है। तो यहाँ से जो आपके सेफिलोरक्स में होगा C F I L O R U X, यानी कि एक लाइन आपको ये याद रखनी है, ये ट्रिक है आपका। और पहली लाइन आपको बताया गया ईजोटी और दूसरी लाइन सेफिलोरक्स। तो यहाँ से आपको दो लाइन याद रखना है। तो यहाँ से आपको एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह लेटर आपको यहाँ से याद हो जाएंगे। तो आपको पता हो गया ई जोटी में जो भी लेटर आपको मिलेंगे पाँच के मल्टीपल मिलेंगे और सेफिलोरक्स में जो भी आपको लेटर मिलेंगे वो तीन के मल्टीपल होंगे। तो यहाँ से हमको याद हो गया सेफिलोरक्स में हम याद रखेंगे C F I L O R U X. यहाँ पर देखिए सी है, एफ है, आई है, एल ओ आर यू और एक्स, तो तीन के मल्टीपल याद हो गए। दो ट्रिक से हम जान लिए, अभी जो बच रहे हैं उसको हम देखते हैं कि कैसे हम याद रख सकते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये तो सबको याद होता है। स्टार्टिंग का जो एक लाइन होता है A B C D E, E तक आपको याद होगा, आप बहुत जल्दी काउंट करके भी बता पाएंगे क्योंकि स्टार्टिंग का ये लेटर है। तो आप चाहें तो एग्जाम में काउंट भी कर सकते हैं। और ऐसे भी सबको रटा हुआ होता है कि ए का वन होता है, बी का दो होता है, सी का तीन होता है, डी का चार होता है और ई का पाँच होता है। तो एक लाइन तो आप याद रख सकते हैं कि A B C D E पहली लाइन है जो भी English alphabet है, तो उसका जो serial number होगा आप उसको तुरंत बता सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच उनका लेटर का serial number होता है। ई का पाँच होता है, डी का चार होता है, सी का तीन, बी का दो और ए का एक। इसी तरीके से दूसरी लाइन से हम कैसे याद रखेंगे, एफ तो आप इस ट्रिक से याद भी रख सकते हैं, एफ आपका सिक्स नंबर पे आता है, लेकिन फिर भी आपको अगर ये ट्रिक भूल जाता है तो हम कैसे याद रखेंगे, जो एफ का लेटर है जब हम इसको लिखेंगे तो देखिए एफ आपका ऐसे बना हुआ है, ऐसे बना हुआ है। इसमें अगर हम क्या करें, इनको आपस में हम मिला दें, ट्रिक से है ये ट्रिक है आपका, इसको आपस में मिला दें और इसको थोड़ा सा हम ऐसे बढ़ा दें तो आपका क्या दिख रहा है, उल्टा छः दिख रहा है आपको। ये इसको मिला दिए और इसको इधर बढ़ा दिए तो ये आपका उल्टा छः दिख रहा है। इसको हम क्या मानेंगे कि एफ का जो serial number है वो छः होता है। जब भी आप एफ को देखेंगे और ऐसे इनको मिलाने की कोशिश करेंगे, ये जो ट्रिक आपका है, तो आपको छः याद आ जाएगा कि एफ का जो लेटर होता है उसका serial number क्या होता है, छः होता है। इसी तरह से जी का जो serial number आपको अगर याद करना हो तो इसके लिए ट्रिक क्या है, ये जो जी आप बनाते हैं, जब ऐसे जी बनाते हैं तो इसमें क्या है, ये जो हम बनाते हैं इसमें सात छुपा हुआ है जी में। जी जब भी हम बनाते हैं तो ऐसे ही बनाते हैं और ये जो आपका दिख, दिख रहा है ये क्या है, सात है, सेवन है, यानी कि जी का जो serial number होता है आपका सेवन होता है और इसमें सात छुपा। तो जब भी हम जी बनाएंगे तो थोड़ा सा इस पे ध्यान देंगे, तो इस पे जब ध्यान देंगे हम तो सात हमको अपने आप याद आ जाएगा कि जी का जो serial number होता है वो सात होता है। तो दो तीन बार आप लिख के इसको ए से जेड तक लिख लीजिए और इसको प्रैक्टिस कीजिए तो आपको अपने आप याद हो जाएगा कि किसका serial number क्या होता है। बिना देखे आप बहुत ही आसानी से बहुत कम समय में बता सकते हैं। इसी तरीके से एच है, तो एच का हम कैसे याद रखेंगे, एच जो आपका बना हुआ है इसमें हम क्या करें, इसको नीचे की तरफ मिलाने की कोशिश करें और इसको ऊपर से, तो ये क्या दिख रहा है आपको, आठ की तरह नजर आएगा। ये आपका जो एच है वो आठ की तरह नजर आएगा। तो जब भी एच बनाइएगा तो इस तरीके से मिलाने की, जब आपका serial number भूल जाए तो ऐसे मिला मिला लीजिएगा। ये ट्रिक आप याद रखिएगा कैसे हमको मिलाना है। तो यहाँ से आपको याद हो जाएगा कि एच का जो serial number होता है आठ होता है, आठ की तरह दिखता है। आई आपका क्या है, नौ है, आई का serial number. आई आपका क्या है, ये तो आप यहाँ से भी याद रख सकते हैं, आई का जो serial number होता है नौ होता है, सेफिलोरक्स से जो ट्रिक आपको बताया गया। और एक आपका क्या होता है, आई जो हम बनाते हैं इस तरीके से, आपका इस तरीके से भी आई बनता है, तो आई का जो serial number होता है नौ होता है, नौ की तरह बनता है आपका आई, तो नौ हम यहाँ से याद रख लेंगे। फिर हमारा जे है, जे को हम कैसे याद रखेंगे, जे को हम ई ज्योति के ट्रिक से याद रख सकते हैं क्योंकि ये पाँच का मल्टीपल है, तो ई ज्योति में जे आता है तो पाँच के बाद क्या आता है, दस आता है, जे का जो serial number है दस होता है। या फिर इसको हम याद रख सकते हैं कि इस पर हम जे ऐसे ही बनाते हैं छोटा लेटर में, इस पर एक बिंदी लगाते हैं हम, तो जे आपका क्या है, ये एक लाइन है और इस पर एक जीरो हम लगाए हुए हैं, तो यहाँ से हम याद रखेंगे कि जे का जो serial number है वो दस होता है। इसमें भी एक लाइन है और एक जीरो है, तो यहाँ से हम इस पर थोड़ा ध्यान देंगे, ये एक लाइन है आपकी और इस पर जीरो लगा हुआ है, तो ये आपका दस होगा जे का serial number. या फिर ई जोटी से भी आप याद रख सकते हैं।
चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं के आपका क्या है। के का सीरियल नंबर ग्यारह होता है और के हम कहीं आपको इन दोनों ट्रिक में नहीं मिल रहा है। के को हम याद कैसे रखेंगे, जैसे के आपका बना हुआ है, ये के है और ये जो आपका एक लाइन तो सीधी है, लेकिन ये जो एक लाइन है आपकी टेढ़ी हो गई है, इसको मान लेंगे कि इसको हमको सीधा करना है। तो जब हम सीधा करेंगे तो क्या होगा, ये लाइन आपकी सीधी हो जाएगी ऐसे, तो के क्या हो जाएगा, ग्यारह आपको बना हुआ दिखेगा यहाँ पर इलेवन। तो यहाँ से हम याद रखेंगे के का जो सीरियल नंबर है ग्यारह, यानी कि एक लाइन इसकी ऐसे टेढ़ी हो गई है, इसको हमको सीधा करना है। तो यहाँ से आपका के का जो सीरियल नंबर हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा। इसी तरह से हम यल का अगर याद रखें, यल का कैसे याद रखेंगे, यल को हम थोड़ा सा ऐसे घुमा दें इधर से, तो ये आपका क्या दो की तरह दिख रहा है, टू बना हुआ दिख रहा है यल। और टू नंबर पे पहले क्या आता है, बी आता है, तो बी तो हमको याद है, बी का दो होता है। तो अगला जो दो बना हुआ दिखेगा जिस लेटर में, वो आपका क्या होगा, बारह होगा। दो के बाद अगला दो किस में आता है, बारह में आता है। तो यहाँ से हम यल का याद रखेंगे कि यल का बारह होता है, या फिर सेफी लोरक्स से भी आप यल का बारह याद रख सकते हैं, तीन का मल्टीपल होता है, इसमें भी आपको यल मिल जा रहा है। इसी तरीके से हम देखेंगे यम का, यम का हमको क्या याद रखना है, तेरह। और यम का आपको कहीं ट्रिक नहीं मिल रहा, तो यम हम कैसे याद रखेंगे, यम जो बना हुआ आपका ऐसे, ये हम अगर इस तरीके से देखें इधर से, तो यम आपका क्या है, तीन बना हुआ दिख रहा है, तीन इसमें बना छुपा हुआ होता है, ऐसे हमको दिखता है। अगर इधर से हम देखें तो, तो ये क्या होगा, ये पहला जो तीसरे नंबर पे था वो हमारा सी था। अब जो तीन हमको बना हुआ दिखेगा जिस भी लेटर में, वो हमारा क्या होगा, तेरह होगा, यानी कि तीन आपका एक दो तीन चार में दस तक में ये आता है तीन, तो ये आपका सी है। और दूसरा आपका ग्यारह से बीस में तीन का किसका आएगा, तेरह में आएगा, तो ये हमारा तेरह हो जाएगा। इसी तरीके से यन को भी हम देख सकते हैं, यन हम जैसे बनाते हैं फोर हम बनाते हैं इस तरीके से, ठीक है। एक है आपका मान लीजिए, और ये आपका फोर बना हुआ है, ये आपका एक बना हुआ है, एक लाइन जो है, और ये आपका फोर बना हुआ है। तो यहाँ से हम याद रख सकते हैं कि यन का जो लेटर होता है उसका सीरियल नंबर चौदह होता है। थोड़ा सा आपको इस जो भी आपका लेटर लिख रहे हैं उस पर थोड़ा सा गौर करना है, ध्यान देना है, तो वहाँ से आपको सारे लेटर के सीक्वेंस नंबर उसी में बने हुए दिखेंगे। तो ये आपका क्या है, यन का चौदह हम याद रख सकते हैं यहाँ से। ओ का कोई ट्रिक नहीं होता, ओ को हम याद रखेंगे पंद्रह से, और ई जोटी से हम याद रख सकते हैं कि ओ का जो सीरियल नंबर होता है वो पंद्रह से पंद्रह होता है, ठीक है। अभी हम पी पे चलते हैं। पी का क्या है, पी हमारा बना हुआ है। पी को अगर हम ऐसे थोड़ा सा घुमाते हैं, जैसे हम यहाँ पर सिक्स को घुमा रहे थे, यहाँ पर एफ को पी बना के ऐसे यहाँ पर मिला दिए, ऐसे घुमा दिए, तो यहाँ पर आपका सिक्स था। अगला जो सिक्स आपका बना हुआ दिखेगा वो लेटर क्या होगा, सिक्सटीन होगा, सोलह होगा, क्योंकि एक से दस में जो सिक्स आया वो आपका छः था, पी एफ पे आ गया था। और इसी तरीके से अगला सिक्स आपको किसमें दिख रहा है, पी में बना हुआ दिख रहा है, तो ये हमारा क्या होगा, सोलह होगा। यहाँ से हम याद रखेंगे। फिर आपका क्यू है, क्यू में हम क्यू को हम सत्रह याद रखेंगे। जो क्यू में हम बनाते हैं ये ये भी आपका सेवन की तरह कुछ ऐसे हम इसको मान लेंगे कि ये सेवन की तरह आपका बन रहा है। तो एक सेवन में आपका क्या था, जी था, और दूसरा सेवन आपका क्या किसमें आएगा, सत्रह में आएगा। तो यहाँ से हम क्यू को याद रखेंगे, क्यू का जो सीरियल नंबर होता है वो सत्रह होता है। आर को कैसे याद रखेंगे, आर देखिए आपका ऐसे बना हुआ है, और आर को भी हम यहाँ से मिलाने की कोशिश करेंगे। ये जब मिला दिया तो क्या है, आठ की तरह कुछ दिख रहा है, एट बना हुआ दिख रहा है हमको। और जो पहला एट हम बनाए तो कि क्या था, आठ था, एच था, एच का serial number था, और दूसरा जो आठ आपका आर में बना हुआ नजर आ रहा है वो क्या होगा, अट्ठारह होगा, एटीन होगा। पहला एक से दस में जो आठ आता है वो आपका ये एच हो गया, और फिर अगला किस में आएगा, दस से बीस के बीच में जो आएगा वो अट्ठारह होता है। तो यहाँ पर आर का जो serial number हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा, या फिर सेफी लोरक्स के ट्रिक से भी हम आर को अट्ठारह याद रख सकते हैं। इस लाइन में आपको मिल जाएगा ये आर। इस तरीके से यस है हमारा, यस को हमको उन्नीस याद रखना है, यस को हम थोड़ा यहाँ मिला दें तो ये आपका क्या है, नौ बना हुआ दिख रहा है। यस को हम ऐसे मिला दें तो ये नौ बना हुआ दिख रहा है। तो पहले नौ पे आपका क्या था, आई था, और दूसरे नौ पे, दूसरा नौ किस में आएगा, उन्नीस में आएगा आपका। दस से बीस के बीच में नौ किस में आएगा, उन्नीस में आएगा। तो अब जो लेटर नौ बना हुआ दिखेगा वो हमारा क्या होगा, उन्नीस होगा। यस का जो हमारा serial number है वो उन्नीस हो जाएगा। टी को हम कैसे याद रखेंगे, टी को हम यहाँ से याद रख सकते हैं ई जो टी के ट्रिक से कि इसमें टी आता है, टी आपका बीस नंबर होता है, बीस serial number होता है। या फिर हम टी को याद रख सकते हैं टी ट्वेंटी जो आपका मैच होता है, टी ट्वेंटी हमेशा होता है, आपको याद रहता है। तो टी का जो serial number है आपका टी ट्वेंटी होगा, टी का serial number हमेशा बीस होता है। इसी तरीके से यू का हमको याद रखना है इक्कीस, तो सेफिलोरक्स के ट्रिक से आप याद रख सकते हैं यू का आपका इक्कीस होता है। वी का आपका क्या होता है, बाईस होता है। यहाँ पर देखिए वी का हम याद रख सकते हैं, यहाँ पर वी का बाईस होगा। इसको हम थोड़ा सा दो बनाने की कोशिश करेंगे इधर से, तो जब भी आपका दो बन रहा है तो एक बार आपका क्या था, बी था, दूसरी बार में आपका एल था, बारह में आता है दो, और तीसरी बार आपका किस में आएगा, इक्कीस से और तीस के बीच में बाईस में आएगा। तो यानी कि भी का जो ट्रिक होगा आपका, भी का serial number होगा वो बाईस होगा। इसी तरीके से डब्लू का तेईस कैसे होगा, डब्लू भी आपका इसमें भी तीन बन रहा है, जैसे एम में, एम में आपका तीन बन रहा था वैसे ही डब्लू में भी आपका तीन बन रहा है। तो पहला आपका तीन में क्या था, सी था, दूसरा तीन दस से बीस के बीच में जो आया वो क्या होता है, तेरह होता है, और तीसरा तीन किस में आएगा, तेईस में आएगा। तो जो आपका डब्लू है वो आपका तेईस हो जाएगा। इसी तरीके से यक्स वाई जेड जो तीन लेटर आपके बच रहे हैं, वाई तो आपका यहाँ से मिल सकता है आपको ई जोटी से कि पच्चीस होता है, यक्स भी आपका सेफी लोरक्स से मिल जाएगा चौबीस होता है, जेड आपका जो लास्ट में बच रहा है उसको हम याद रख लेंगे कि छब्बीस होता है। जेड का जो serial number छब्बीस लेटर आपके होते हैं alphabet में, और जो सबसे लास्ट में है उसका आपका छब्बीस होता है। तो इस तरीके से हम ए से जेड तक के जो भी आपके लेटर दिए होते हैं English alphabet के, उसके serial number हम याद रख सकते हैं। दो तीन बार आप ऐसे लिखिए इसको, आपको बहुत ही आसान तरीके से ये याद हो जाएगा। दो तीन बार आप लिख के प्रैक्टिस कीजिए खुद से बनाने की, कि ए में आपका ए से ई तक तो आपको याद ही है, एफ से जो आपका जेड तक जो भी हम ट्रिक बताएं यहाँ पे उसको आप बनाने की कोशिश कीजिए। आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, नहीं भी आ रहा तो आप देख देख के बनाइए, इसको नोट कर लीजिए। और यहाँ से आपको दो ट्रिक याद रखेंगे तो यहाँ से तेरह लेटर आपको अपने आप याद हो जाएंगे दो लाइन में, ईजोटी से और सेफी लोरक्स से। आप याद रखेंगे C F I L O R U X. तो ये थी आज की ट्रिक। इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इनके अपोजिट लेटर को हम कैसे याद रख सकते हैं। जब भी आपका Reasoning का क्वेश्चन पूछा जाता है, अपोजिट लेटर में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो अपोजिट लेटर आपको बताया भी जाएगा और उसकी ट्रिक भी बताई जाएगी कि ट्रिक की मदद से हम कैसे याद रख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।